हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने इस चैनल पे। सो फाइनली जिस चीज़ का इंतज़ार था वो आपकी घड़ी यहाँ पर आ चुकी है। आपका जो फाइनल आंसर की है वो एनटीए ने रिलीज़ कर दिया है। मैंने आपको एक वीडियो के अंदर बोला भी था कि लगभग 10 से 12 तारीख तक आपकी फाइनल आंसर की आ जाएगी और अभी आपकी फाइनल आंसर की आ गई है। तो इस वीडियो में इन शॉर्ट हम लोग देखेंगे कि आप फाइनल आंसर की को कैसे चेक करेंगे, कौन-कौन से क्वेश्चन जो ड्रॉप हुए हैं, कौन से चैलेंज आपके जो किए थे वो एक्सेप्ट किए गए हैं, आपके नंबर प्लस हो रहे हैं मतलब कम हो रहे हैं या बढ़ रहे हैं, वो भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, देखिए आपको कहीं पे भी साइन इन करने की जरूरत नहीं है, मतलब डैशबोर्ड में लॉगिन करने की जरूरत नहीं है फाइनल आंसर की देखने के लिए। उसका एक पीडीएफ है जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। मैंने आपको बोला भी था वीडियो में कि पीडीएफ आता है, आप डैशबोर्ड में लॉगिन करके नहीं चेक कर सकते, वहाँ आपको स्कोर कार्ड दिखाई देगा, बट अभी स्कोर कार्ड आया नहीं है, आते ही हम आपको बता देंगे अगर आप इस चैनल पर बने रहेंगे, सब्सक्राइब करके रखते हैं तो ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको वेबसाइट पे जब आएंगे तो यहाँ पर पीडीएफ आपको मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना है, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। जैसे आपने डाउनलोड किया तो यहाँ पर आपको जो है कुछ इस तरीके से नजर आएगा। ठीक है, मैं आपको एक दो का समझा देता हूँ, फिर आप समझ लेना, मतलब बाकी सब्जेक्ट का आपको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन आईडी दिया हुआ है और ये सारी की सारी नीचे वाली क्वेश्चन आईडी है। यहाँ करेक्ट ऑप्शन दिया हुआ है, मीन्स ये जो क्वेश्चन आईडी है 530 वाली, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका ये वाला 842 वाला। तो अगर आपने ये किया मीन्स आपका सही है। ऐसे ये नेक्स्ट क्वेश्चन आईडी है, ये सारी क्वेश्चन आईडी है और ये सारे इनके करेक्ट ऑप्शन है। ऐसे ही करके यहाँ पे क्वेश्चन आईडी है और ये नीचे वाले इधर करेक्ट ऑप्शन है इनके जो सामने किए हुए हैं। ठीक है, अब ऊपर देखिए आप यहाँ पर लिखा हुआ है आपको फाइनल आंसर की, आपको लग, ऐसा नहीं लगे कि कहीं और है, ये देखिए फाइनल आंसर की है और ये आपका पेपर का डेट होगा, आपका जो भी पेपर है, जैसे ये वाला पेपर जो है आपका S C Q P twenty one वाला, ठीक है, इसका जो पेपर हुआ था वो 20 मार्च को हुआ था और इसका एग्जाम शिफ्ट था सेकंड, तो आप मैच कर लेना ये आप वाला ही है या फिर नहीं है। ठीक है, तो ऐसे आपको क्लियर हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपका जो भी सब्जेक्ट है उसके हिसाब से आपको देखना है। अब हम बात करते हैं जो यहाँ पर क्वेश्चन में मान लीजिए कि ड्रॉप हुआ है फिर या एक से ज़्यादा ऑप्शन जो है वो सही हुई है, उन क्वेश्चन को हम थोड़ा सा देखते हैं। कोई भी एक क्वेश्चन हम लोग जो है यहाँ पर लेते हैं कोई भी पेपर, ठीक है, जैसे ये पेपर मैंने ले लिया तो यहाँ पर आप लोग जो है एक बार देखिएगा कि जो है यहाँ पर ये ड्रॉप लिखा हुआ है, तो इसका जो 4 नंबर है वो सारे स्टूडेंट को मिलेगा। जी हाँ, बिल्कुल सारे स्टूडेंट को इसका नंबर मिलता है। अगर आपने इसको किया है तो भी मिलेगा, अगर आपने इसको नहीं किया तो भी मिलेगा। ड्रॉप मीन्स ये डिलीट आपका हो गया है एनटीए के द्वारा। ठीक है, तो ये आपका यहाँ पर सीन बनेगा ड्रॉप वाले क्वेश्चन में। कोई भी पेपर हो आप उसमें मैच करके देख सकते हैं। पॉलिटिकल साइंस में आपका जो है एक क्वेश्चन ड्रॉप हुआ है, इंग्लिश में जो है आपके आई थिंक 3 क्वेश्चन ड्रॉप हुए है, सोशोलॉजी में आपका एक भी क्वेश्चन ड्रॉप नहीं हुआ है। जब हम लाइव सेशन में बात कर रहे थे तब मुझे थोड़ा याद है तो मैं बता रहा हूँ आपको, बाकी आप अपने सब्जेक्ट के हिसाब से मैच कर लीजिएगा। अब हम एक क्वेश्चन ऐसा देखते हैं यहाँ पर जिसमें एक से ज़्यादा, यहाँ पे देखिए इस सब्जेक्ट में 3 एक साथ ही जो है वो ड्रॉप हो रखे हैं। ये शायद इंग्लिश वाला ही पेपर होगा जहाँ तक मुझे लग रहा है, आ, नहीं ये अलग पेपर है।
तो एक से ज़्यादा कहीं ऑप्शन आपको सही दिखाई पड़ रहे हैं, तो अगर आपने दोनों में से कोई भी एक किया है तो क्या होगा कि वो जो है आपका सही यहाँ पर माना जाएगा, वो जो है आपका सही मान लिया जाएगा। चलिए हम यहाँ से चेक करते हैं कोई ना कोई क्वेश्चन, मतलब एक से ज़्यादा ऑप्शन जिसके थे, तो उसमें से अगर आपने कोई भी किया है तो वो आपका एक्सेप्ट यहाँ पर हो जाएगा। ये देखिए आपका जो भी सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट के हिसाब से प्लीज़ आप लोग मैच कर लीजिएगा। अगर आपके पास रेस्पॉन्स शीट नहीं है तो थोड़ा दिक्कत है, क्योंकि रेस्पॉन्स शीट हट चुकी है। हमने आपको बोला था एनटीए ऐसा करता है, आपको अपनी रेस्पॉन्स शीट डाउनलोड करके रखनी है, उसका कोई चार्ज नहीं लगता है, कोई पैसा नहीं लगता है। बट आप लोग छोटी-छोटी बातों को सुनते नहीं हो, बस समझते हो कि सर आए बस चले गए और काम का कुछ है नहीं। बट ऐसा नहीं होता है, काम का ही हम लोग बताते हैं, बट आप सीरियसली लेते नहीं हो, वो एक अलग चीज़ है। तो यहाँ पर देखिए अभी मिल जाएगा, शायद किसी न किसी क्वेश्चन पेपर में था। अगर एक से ज़्यादा रहेंगे तो जो है वो क्या होगा कि उसके दो ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे कि दोनों जो है आपके यहाँ पर सही है। अगर दोनों में से कोई भी आपने किया है तो फिर एक्सेप्ट किया जाएगा, मीन्स उसके जो नंबर है वो मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये मिल गया आपको क्वेश्चन। ये देखिए जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आईडी है और इसके ये क्वेश्चन जो ऑप्शन है वो है। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन सही माने इसने, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन सही है। अगर आपने ये किया है तो भी आपका सही माना जाएगा और अगर आपने ये किया है तो भी आपका सही माना जाएगा। आपका कोई भी पेपर हो, पेपर में इस तरीके का सीन मिलता है तो आप समझ जाना कि इसका आपको नंबर मिलेगा, दोनों में से कोई भी किया है तो। अगर नहीं किया है उनमें से तो फिर आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपना जो आंसर की है वो चेक करना है। अब रही फाइनल आंसर की चेक करना है। अब रही बात आपके स्कोर कार्ड की, तो 15 तक होपफुली आपका जो रिजल्ट है वो आ जाएगा। हो सकता है उससे पहले भी आपका रिजल्ट आ जाए, बट 15 तक तो होपफुली आपका रिजल्ट आ जाएगा। जैसे ही आता है अलग अलग यूनिवर्सिटी आपकी काउंसलिंग करवाएगी, उसमें आपको फुल्ली सपोर्ट किया जाएगा हमारे द्वारा, हमारे वीडियोस के माध्यम से। तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का शुक्रिया।